लास्ट क्लास में हम लोग ग्रीन एल भी कंप्लीट कर लिये थे बटा जो क्लोरोफाइसी था या जो हम उसे क्लोरोफाइटा भी बोलते हैं उसे लेटर जितने भी कॉंसेट थे चाहे वो आपके स्कूल लेवल लेवल एक्जामिशन्स के हो सारे कॉंसेट्ट हम्लोग क्या ले थे अपको बताया थे कुछ चीजे मैं एक्साब्र भी आपको बताया थे हूं कि हम लोग थोड़ा सा एवप जाते हैं N.C.R.D के NCRT से थोड़ा सा मिक्ष्रा पढ़ते हैं जहां से हमें questions देखने को मिलते हैं उस सारे segment को हम लोग क्या कर लिये थे complete कर लिये थे आज वाली class में हम लोग बटा second type of algae discuss करेंगे that is pheophyc, pheophyta और brown algae यानि कि brown algae को आज हम लोग discuss करना क्या करेंगे मैंने आपको बताया था जिस sequence से हम लो green algae की study किये हैं उसी sequence में brown algae भी discuss करेंगे उसी sequence में rain algae भी क्या करेंगे discuss करेंगे अगर मैं brown algae की बाखते हूँ बेटा तो सबसे पहले हमें क्या पढ़ना होगा introduction दिर हम structures related point देखेंगे उनके diagram देखेंगे dry diagram से related point को clear करेंगे उसके बाद हम लोग उनके pigments को देखेंगे other important point को देखेंगे और उनके sexual reproduction asexual or vegetative reproduction के point को क्या करेंगे complete करेंगे इन ही sequence को हम क्या करेंगे follow करेंगे इस से पहले मैं already आपको table के form में, chart के form में या examples बगेरा सब already मैं आपको याद कर बाद या हूँ तो उन सारे point को हम लोग इहां पर discuss नहीं करेंगे यहां पर उन point को के वर discuss करेंगे जो की पिछले पढ़ाये गए जो हमारा concept था उसमें वो चीज़े नहीं cover की गई है तो आज वाली class में उन चीज़ों को आप इनों क्या करेंगे cover करेंगे इसी sequence से आपको पढ़ना पीटा confused नहीं होना है कि हम पहले क्या याद करें पहले वाला या बाद बाला मैं जिश sequence से आपको पढ़ाते आ रहा हूं उस sequence से आप पढ़ेंगे क्योंकि question आपको इसी sequence से देखने को मिलेंगे या तो अगर आपको solve कर रहा हूं उन प्रिवेस या के questions या तो आप reference book से कोई question solve कर रहा हूंगे तो आपको easily वो questions क्या हो रहा हूंगे solve हो रहा हूंगे चले तो आज़े हम ब्राउन इलगी पे अब ब्राउन इलगी की बात हम बेटा तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे introduction इंट्रोडक्शन में मैंने यहां पर two point को क्या किया है कभर किया है फस्ट है mostly found in marine water mostly जो होते है बेटा वो marine water में present होता है it doesn't means के के वर यह marine में होगा यह marine में नहीं होगा, यह fresh water में भी होगा, brackish water में भी होगा जो मैंने आर्रेडी आपको चार्ज के पर में याद करवाए था लेकिन mostly जो brown इलगी होता है वो कहां पे पाया जाता है तो mostly जो है वो marine water में present होते जानिकि sea water में present होते है इस point को आपको क्या करना है याद रखना है, तो sea water में present होगा बटा तो mostly क्या है बटा, found in marine water इसका meaning बिलकुल भी यह नहीं है कि यह brackish or fresh में नहीं होगा मैं बार बार आपको करना है, maximum जो होते है, वो क्या होते है, marine in nature होते है ठीक है? second है, color olive green to brown depending upon the amount of gentle field or fuco gentle present actually इनका color क्या है, olive green to brown ते हो, इससे पहले वाले जो एलगी थी यानि दुनिया में जो सबसे पहले आई थी वो क्या चीवाई green एलगी थी यह प्रजेंट तो हर किसी में है, उनिवर्सली प्रजेंट है, पीगमेंट क्रूरोफील, चाहिए वो brown हो, red हो, चाहिए वो green हो तो यह green इन में तो होंगी होंगी, यह only green to क्या होगा यह brown कलर में क्या होंगी, यह present होंगी तो यहाँ पर यह brown कलर कितना जादा सू करेगा, कितना जादा deep brown दीखेगा, यह deep brown नहीं दीखेगा, lightly brown दीखेगा, वो depend करता है जैंटो फिल, फीको जैंतिन के concentration पर, जैंटो फिल यान जो फीको जैंतिन है यह क्या है, यह brown कलर को reproduce करने के लिए क्या होता है, एक मतलब brown कलर को सू करने वाले एक pigments है, या अगर यह present होंगे, तो वहाँ पर कैसा कलर प्रोडिक्स होगा, कैसी appearance दिखेगी, तो वहाँ पर appearance दिखेगा brown कलर का, तो यह depend करता है, अचली यह olive green to brown कलर है, और कितना brown होगा, light brown होगा, या deep brown होगा, यह depend करता कि जैन्थोफिल और fucojanthin का concentration क्या है, तो यह दो पॉइंट आपको याद रखना है, कि mostly मेराइं होता है, color की बात की जाता है, तो olive green to brown, इन color होता है, depends upon fucojanthin और जैन्थोफिल प्रजेंट, कितना उसमें, जैन्थोफिल और fucojanthin क्या है, प्रजेंट है, यह आपको introduction वाले structure पर आजाते हैं, structure related ऐसे कौन कौन से concept हैं, जो हम लोगों ने discuss नहीं किया है, जो चार्ज के फॉर्म में या कुछ और भी चीज़ों में जो हमने previous class में बढ़े हैं, उन point को याने जो हमने discuss नहीं किया, और क्या क्या हमें discuss करना है, उस से related मेरे point आपको क्या का दिया लेकर structure के first point हमें body related बहना है बढ़े, then sylvols related, then इनकी morphology यानी बाहर से कैसे plant दिखते हैं, और एक thallus like organization, ये thallophyta plant है, तो thallus उसे related में कुछ point है, जो हमें क्या करना है, याद रखना है, कुछ चीज़े आपको NCRT में मिलेगा, कुछ चीज़े जो है वो NCRT में नहीं मिलेगा, आपको confuse नहीं होना है, हमें थोड़ा सा extra लेकर के चलना है चीज़ों को, क्योंकि neat और M सब क्या हो गई है, combine हो गई है, तो थोड़ा सा extra लेकर के चलेंगे, जहां पर चीज़ों को हमें क्या करना हो, easily हमारा question वहाँ पर solve हो जाए, अगर में body की बात की ज़र्ब है, मतलब क जो brown ilky है, उनकी body क्या होती है, तो body में भी simple branched और filamentous, यानि कुछ ऐसे भी brown ilky है, जो simple होंगे, maybe branched हो सकते हैं, या तो maybe वो filamentous in nature हो सकते हैं, branch यानि कि साखाय उनमें project होगी, filament-like organization साब को मालू है, या तो यह simple भी हो सकते, यानि कि कोई भी branch नहीं होगा, नहीं इसमें जिसका रहा है कि body जो है, brown ilky की, तो body में भी simple branched और filamentous जिसका best example है, एक्टो कार्पस NCRT ने कवर किया है, और जो NCRT example कवर करता है, एक्जांपस हमाले क्या हो जाते हैं, बहुत जादा important हो जाते हैं, नीट के लिए, तो मैंने क्या होता है, कि कुछ ऐसे भी brown ilky है, जो simple branched और filamentous nature के होते हैं, जिसका best example क्या है, एक्टो कार्पस है, some may be profugely branched, यानि कुछ ऐसे भी है, जिनमे branch organization बहुत ही जादा प्रजेंट होता है, profugely क्या है भाई, वो branched form में है, यानि profugely का मतलब क्या हो यहाँ पर बहुत ही जादा क्या होना, अधिक मात्रा में होना, और मा branch like organization प्रजेंट होंगे, वो बहुत ही जादा होंगे, और इसका एक्जांपर है बेटा केल्प्स, और केल्प्स में भी क्या है, laminalia and micro session, केल्प्स के अंदर मैंने आपको याद कर वाया था, जब मैं एक्जांपर पढ़ा रहा था, तो केल्प्स से मैंने बताया था, कि मेरा यहां पर यह क्या है, पूरे ब्राउन एलगी का सबसे लार्जेस्ट एलगी है, अप्रॉक्स हंड्रेड मिटर इनकी लेंथ होती है, इतनी बड़ी एलगी है, आएसमाद में आगे मैं इसको डिस्कस किया हूं, तो आप पॉइंट को बस याद रखेंगे, तो देखो, जिसका एक्टोकर्बस, समें भी प्रोफुजली ब्रांच, जिसका एक्जामपल है, केप्स, और केप्स में आप लामिदेरी और मैक्रोसिष्टी दोनों क्यापल सेक्तर हो, एड़ रसे को, चलिए तो बोडी सेलेटर होगा, कि बोडी सिंपल है, ब्रांच है, प्रोफुज अपर टीए है, तो हम क्या कर लते हैं, कपर कर लते हैं, उस सेललोज में हैं, विटा में is made up of cellulose, which is usually covered by gelatinous coating of algae, अच्री इनकी भी सेललोज के ही बना होता है, लेकिने के सेललोज के बाहरे, यदि जिलेटीनियस सीट प्रजेंट होते हैं, जिसके अंदर क्या प्रजेंट होत या था हम एलजीनिक एसी डिभी उसको बोलते हैं जो आले बारी प्लास में जब मैं इसका यूज्ट परहमगा तो उसमें मैं आपको अच्छे सा डिसकस करूँगा और मैंने टेलव की पॉर्मे छार्व में भी बता दिया कि कि Cellulose with Elegyal present होता है brown algae में Cellulose with pectause present होता है green algae में यह सब हम लोग ऑरेडी भी डिसकница कर चुके हैं लेकिन तभी इस point कि हम लोग एहाँ पर क्या करें कि अदक लिये कि अगल श्रॉक्ट्ट्र है पॉइंट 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 को आपको क्या करना है याद रखना है थार्ड है इनकी इनकी मार्पोलोजिकल प्रपर्टिक आपको कैसे प्लांट दिखते हैं आपको यहां पर दो ऐसे डाइग्राम बनाया है आपके NCRT में तीन चार डाइग्राम दिए गए हैं उन सभी डाइग्राम को आपको क्या करना है बना रहा है यहीं पर जब आप इस चीज को लिखोगे मैंने दो ही बनाया है वहाँ पर चार ब्राण लेडी के एक्जांपल द तो देखो, फ्रॉंड श्टीप और होल्ड फास्ट यह तीन चीज़े बहार से दिख रही है, तो यहां पर जो मार्फोलोजी है, सबसे पहले क्या है, होल्ड फास्ट का फंसर क्या होता है, होल्ड फास्ट लिए फास्ट भास्ट फोल्ड करने के लिए, उसको पकरने के लिए उससे पकरने के लिए, यह ओरिप करना मतलब क्या लोड करना तो वोड़ बढ़ने के लिए क्या पर अधर डेल है उड़ फासटा वर्ड अटैश्मेशन सतिर इस इस्टख़क लाइक और गार्गिशन है। बही ब्राउन इल्गी के front का क्या होता है, function होता है, आया समझ में, तो leaf का function क्या है, बिटा, तो mostly जो leaf होते वो photosynthetic होते हैं, photosynthesis में perform करते हैं, तो यहां पर भी front होगा, वो क्या होगा, photosynthetic होगा, ये सभी के सभी point आपको याद लगना है, बुछ ऐसी चीज़े हैं, concept by चीजो तो यहां पर स्ट्रक्श्र चाहिए ने किया है लाइक कि यहां पर याद करना होता है यहां पर स्ट्रक्टर की बात की जात तो तिंचीज अ होल्ट फास्ट इस्टिप रेज़न वोल्ट फस्ट क्या है वाइड़ एटाइजमेंट स्टीफ इस टॉक या ओरगनाजिशन चो हमारा फ्रॉॉंज रॉट इसक्र ऐसा फोर्ड फोत्राइजिश तरफ टाइफ लाइजिशन है जो हमारा फ्रॉट फॉटो संथेतीक पिलाइजिसद है लेजिटी पाई इसे यह जो ठहले से लेट श्वाइज़ें यह यह तहले से अभिच से जिए पिरूर में फिरूरेंटे कैश से लिए तो यह ईचलिए यह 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 तो यह caib यह श्लिए डीविस विटूर पर लामीनारं क्या बहना, यह समय, डुप सराइब कर होगा। इस के वापनों को रहे है तो फ्रॉंड यहाँ पर मीसी ज़ना कशने होगा, उपने सब्सक्राइब और बाटी में यहाँ प्रॉट का कॉन्डक्सराइब कर ला होगा। ब्राउड एर्बिकि में बात गरना तो तो देखो इस टीव नाइक ऑगिनाजेशन को हम क्या बहुत है बैटा trumpet हाइफे, क्या बुला जाता है, trumpet हाइपे बुला जाता है, यह trumpet हाइपे क्या है भाई, तो present for food conduction, यानि अगर इस area में, lamina वाले area में photosynthesis हुई है, यहाँ पर food का formation हुआ है, तो यह food इन ही के थूँ, यह तो steep में जो trumpet हाइपे, वेटा tip like organization, इसी के थूँ, पूरी body में क्या होगा भाई, conduct होगा, पूरी body में क्या होगा, एक जगा से दुश्य जगा, move करेगा, तो यहाँ पर यह थैरा selected point भी हमें याद रखना है, कि lamina और strip दो चीजे present है, lamina leafly light structure है, leaf present है, photosynthetic होता है, और stiff क्या बिटा, इस पॉइंट को आपको अच्छे से क्या करना है, याद रखना है, lamina और stiff यह दोनों से related point हमारा क्या होगा, तो देख, इस structure में हमने body देख लिया, cell wall देख लिया, अब इस से लिटेटिन के huge देखेंगे, allergene से लिटेटिन के huge देखेंगे, जो आने वाली class हमें बताऊंगों बहुत important concept है, Marthological property हमने complete कर लिया, और thallus live organization, lamina और steep trumpet हाई पे, इन सारे word को आज हमनों क्या कर लिये complete कर लिए, यह basic and basic word है, इस पर आपको command बनाना बहुत जरूरी है, और मैं हमेसा बता अदम कि छैप्टर आपके लिए बहुत important है, चार पास portion लेकर के आएगा आएगा आपके लिए need में, हाना तो यह जितनी क्यों कि अब हम लोग कहां पर आया है, basically अब हम लोग बूटनी पे shift कर चुके हैं, अब हम लोग plant को पढ़ना स्टार्ट कर दिया अच्छे से, तो अब यह सारे के सारे जितने भी concept है, यह हमारे need के लिए बहुत important होजाए है, चले निश्ट आते हैं बिटा point है, trumpet hypes related, trumpet hypes analog to seem of vascular plant, आपने 10th class में पढ़ा होगा, जब आपने 10th class में पढ़ रहा होगे कि vascular issue क्या होता है, जाइला आपने फ्लोई में आपने पढ़ा होगा कि flowing में क्या present होता है, तो sieve tube element present होते हैं, क्या present होते हैं, sieve tube जहां से food को क्या किया जाता है भाई, उसको transport किया जाता है, तो sieve tube का जो function है, ब्राउन एलगी में किसका है, trumpet हाइफे का है, तो sieve tube जो element present होते हैं, higher plant में, vascular plant में, उसी का function, उसी का analog उसी के जैसा बहावार करने वारा, यहाँ पर जो organization present है, उसको हम क्या बोलते हैं, trumpet हाइफे, क्या बोलते हैं, trumpet हाइफे, तो इस point को याँ लखना है, direct नीटे में आपको questions मिलेगा, या तो आपको कही questions अगर solve करें हो, तो वहाँ पर देखने को मिलेगा, तो trumpet हाइफे, ज़र analog to sieve of vascular blood, है ना, next point है, some brown algae are heterotritis in nature, homo का मतना होता है similar type, और hetero का मतना होता है dissimilar type, यानि कि यहाँ पर कुछ dissimilarities देखने को मिलेंगे, brown algae के अंदर हो, तो वही है, some brown algae are heterotritis in nature, that is, thallus with two type of branches, यानि यह जो thallus related है, thallus like organization है, इसमें दो तरह की branches देखने को मिल सकते हैं, first one is prostate, and second one is erect, यह prostate भी हो सकता है, erect भी हो सकता है, सारगेसम आपको डायरेक्ट याद रखना है, कि सारगेसम इस तरह heterotricus nature of brown algae, या heterotricus type of brown algae, आया समझ में, direct आपको question पूछा जाएगा, which one of the brown algae is heterotricus inner nature, तो आपको direct examples याद रखना है, कि that is सारगेसम, सारगेसम इन ऐसा है, आपको questions में देखने को मिलेगा, तो मैंने वो दोनों point को आपको यहाद पर रख दिया, ताकि इन point को आप बार बार नजर लगाते रहा हो, तो आपको क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, और यहाद से questions आते हैं, नीट में तो solve हो जाएगे, चले, इसके बाद मैंने structure बनाया है, लामीन एलिया और fucus का, इसके अलावे भी और भी दिया गया है, वहाँ पर जो आपको बना लेना है, NCRT में जितने भी डाइगाम में है, sometimes A, B, C, D करके आता है, यह क्या है, A यहाँ पर देदेगा, यहाँ पर B देदेगा, यहाँ पर C देदेगा, और आप से पूछेगा, बताओ A क्या है, B क्या रिपरेंट कर रहा, C क्या रिपरेंट कर रहा, ऐसे questions वहाँ पर निट के examinations में आते हैं, तो यह leafy-like organization है, जिसकों फ्रेंड बोलते हैं, यहाँ पर आप यहाँ पर आप अड़ कर रहा, करेंगा, तो responsible for floating, है न, फ्लॉट करने के लिए क्या होता है, responsible होते हैं, तो यह तो diagram भी हम लोगों ने देख लिए, next class में हम पीगिमेंट से देखेंगे, इनके reproduction से little concept को देखेंगे, इनके used से little concept को देखेंगे, और एक allergenic acid, allergen वाला जो concept है, उस concept को भी clear करेंगे, complete करेंगे, और brown nail को हम लोगों क्या करेंगे, finished करेंगे, तो हम लोग next class में मिलते हैं, next concept के साथ, thank you for watching from my experiment.